बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायके में। तो मेरे प्यार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि kabab बनाने का आर्ट क्या होता है, इसको ऊपर से क्रिस्पी कैसे करते हैं, अंदर से सॉफ्ट और टेस्टी कैसे होगा। जैसे खूबसूरती ऊपर से है, क्या ये अंदर से भी उतना खूबसूरत है, इसको किस तरह से कोट किया जाता है, इसको किस तरह से प्रेजेंट किया जाता है, ऐसी ऐसी बातें बताऊंगा ना कि इंशाल्लाह आपको मज़ा ही आ जाएगा। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सा एक बॉल लिया हमने और ये aloo को मैंने काट के इसलिए बॉयल किया है ताकि ये जल्दी बॉयल हो जाए और मेरा बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो बच जाए। तो यहाँ पे तकरीबन 400 ग्राम के करीब हमारे पास aloo हैं जिनको मैंने अच्छे से बॉयल कर लिया और एक एक मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि इसमें हमें आसानी हो। चलें जी, हमने इसको मैश ही करना है, ठीक है, ग्रेट नहीं करना। एक प्याली भर के हमारे पास शानदार सी वो बंद गोभी है जिसमें क्रंच भी होता है, टेस्ट भी होता है, पकौड़ों में जाती है तो पकौड़ों की जान बना देती है और क्या ही बात है इसकी, ठीक है। अगली चीज़ हमारे पास 2 से 3 टेबलस्पून बारीक कटा हुआ चॉप प्याज है और ये है हमारे पास हरी मिर्चें, थोड़ी सी ज़्यादा इसको स्पाइसी बनाने के लिए, और ये है हमारे पास हरा धनिया। अच्छा, आज की Recipe में कुछ चीज़ें मैं ऐड नहीं करूँगा, वो देखिएगा क्यों नहीं ऐड कर रहा। नमक इसमें 1.5 टीस्पून काफ़ी होगा। कुटी हुई लाल मिर्च मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैं नहीं चाहता जब kabab को तोड़ा जाए तो अंदर से लाल कलर का हो, ठीक है। तो ये kabab को लाल नहीं होने देगी कुटी हुई लाल मिर्च। 1 टेबलस्पून है। हाफ टी स्पून इसमें मैं ज़ीरा पाउडर ऐड कर रहा हूँ। हल्दी मैंने ऐड नहीं की इसके अंदर, याद रखिएगा ये खुश्क धनिया पाउडर है, ये इसके अंदर मैं ऐड कर रहा हूँ 2 टेबल स्पून, ठीक है। हल्दी और कुटी हुई लाल मिर्च ऐड नहीं की। ये है हमारे पास अजवाइन हाफ टी स्पून, बहुत स्पेशल टेस्ट के लिए। ये है हमारे पास 1 टीस्पून खुश्क जो कसूरी मेथी होती है, ठीक है, वो हमने ऐड की है खुशबू के लिए। तो अब हमने इसको कर देना है अच्छे से मिक्स। अब आपने देखना है कि हल्दी और लाल मिर्च का पाउडर ना इस्तेमाल करने से क्या हुआ। आप इसकी लुक देखिएगा, माशाल्लाह से इतनी शानदार आएगी और जब इसके ऊपर हम एक क्रिस्पी सी कोटिंग करेंगे तब ये और ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाएगी, ये लुक जो इंटरनली आएगी, ठीक है। ये देखिए आप माशाल्लाह से। अब याद रखिएगा हमने इसके अंदर कोई भी बाइंडिंग एजेंट ऐड नहीं किया, मतलब ये कि जब हम इसके kabab बनाएंगे और उसको फ्राई करेंगे तो वो टूट जाएंगे, ठीक है। तो बाइंडिंग के लिए ऊपर हम कुछ करेंगे, क्रिस्पी करेंगे और वो कैसे करते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये लें जी, इस तरह से आपने kabab तैयार कर लेने हैं और ये माशाल्लाह से तैयार है। अब आपने क्या करना है, बहुत ही खूबसूरत से 2 अंडे यहाँ पे हम लेंगे और इनको हम अच्छे से फेंट लेंगे। इसमें हमने कुछ भी ऐड नहीं करना, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। अब मैं आपको बताता हूँ कि क्रम्स लगाने का आर्ट क्या होता है। दाएं हाथ में आपने kabab को पकड़ के अंडे में डिप करना है और उसको निकाल के एक्स्ट्रा जो अंडा है उसको आपने यहीं पे निकाल देना है। अब इसको बहुत ही जेंटली रख के क्रम्स के अंदर लेफ्ट हैंड से इसके ऊपर आपने क्रम्स डाले हैं। कभी भी गीला अंडे वाला हाथ क्रम्स के अंदर नहीं डाला जाता, इससे क्या होता है क्रम्स गीले हो जाते हैं और जो kabab के ऊपर वो गीले क्रम्स लगते हैं तो वो एक मोटा सा अजीब सा बन जाता है, खूबसूरती नहीं आती, ठीक है। ये देखिए गीला हाथ राइट वाला है, इसको क्रम्स के अंदर नहीं लेके जाना। मैं आपको फिर से बताता हूँ, ये देखिए दाएं हाथ से अंडे के अंदर इस तरह हमने kabab को डिप किया। ये आपको छोटी छोटी बातें शायद लगें, लेकिन यकीन करें इसी से एक प्रोफेशनल और एक नॉन प्रोफेशनल बंदे की पहचान होती है कि आपकी जो कुकिंग है उसमें खूबसूरती कैसी कितनी है। तो ये बातों को आपने बहुत डीपली लेना होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मैं आपको बताता हूँ फ्राई कैसे करना है। इसमें कोई ख़ास बात नहीं है, चूँकि ये ऑलरेडी अंदर से डन है। आपने बस इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने इसको गोल्डन करना है, ब्राउन नहीं होने देना, ब्लैक नहीं होने देना, वरना इसकी लुक्स जो है वो ख़राब हो जाएंगी। ठीक है, क्योंकि अंदर से डन है, हमने जस्ट ऊपर से क्रम्स को कलर देना है और जो अंडे की कोटिंग है उसको हमने पकाना है। ठीक हो गया। चलें जी, इसको भी ऐड कर देते हैं और जैसे इनका खूबसूरत गोल्डन सा कलर आ जाएगा हमने इनको निकाल लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फाइनल लुक की तरफ चलते हैं। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दी उसने हमारे हाथों में, हमारे कानों में। चैनल में नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से मिगराम होता है। तो ये देखिए ये ऊपर से कितनी क्रिस्पी है, कलर कितना खूबसूरत है और ख़ास बात जब हम इसको तोड़ेंगे तो यकीन करें एक दफ़ा दिल खुश हो जाएगा। चिकन रेसिपीज़ के लिए, बिरयानी रेसिपीज़ के लिए, पिज़्ज़ा रेसिपीज़ के लिए, yummy एंड टेस्टी रेसिपीज़ के लिए, ब्रेकफास्ट रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। अल्लाह हाफिज़।